गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स आज मैं क्लास टू का, उर्दू का सेकंड चैप्टर पढ़ाऊँगी। इसका है हेडिंग नमाज़, द प्रेयर नमाज़। अल्लाह ताला की इबादत के कई तरीके हैं, जैसे उसकी हमद या तारीफ़ बयान करना, नमाज़ पढ़ना, रोज़ा रखना वगैरह। नमाज़ अल्लाह की इबादत करने का ख़ास और सबसे आसान तरीका है। नमाज़ अल्लाह ताला की इबादत करने का सबसे ख़ास और आसान तरीका है। अल्लाह ने हर मुसलमान मर्द, औरत पर पाँच वक्त की नमाजें फ़र्ज़ की है। पाँचों वक्त की नमाज़ों के नाम ये हैं: फ़जर, ज़ोहर, असर, मगरिब और इशा। फ़जर की नमाज़ सुबह सादिक के वक्त अदा की जाती है। फ़जर की नमाज़ सुबह में अदा की जाती है, सूरज निकलने के पहले। ज़ोहर की नमाज़ दोपहर होने के बाद पढ़ी जाती है। असर की नमाज़ दोपहर ढलने के बाद सूरज के डूबने से पहले पढ़ी जाती है। मगरिब की नमाज़ सूरज डूबने के बाद पढ़ी जाती है और ईशा की नमाज़ रात को अदा की जाती है। नमाज़ अल्लाह ताला की रजामंदी का ज़रिया है। अल्लाह ताला की रजामंदी का ज़रिया है, क्या है वो? नमाज़। नमाज़ में सर झुकाने वाले बंदे से अल्लाह खुश होता है। नमाज़ में सर झुकाने वाले बंदे से अल्लाह क्या होता है? खुश होता है। अल्लाह अपने नमाजी बंदों पर रहमतें नाजिल करता है, उसकी रोज़ी में बरकत करता है और बीमारियों से बचाता है। रोज़ी में भी बरकत होती है और बीमारियों से भी आदमी महफूज रहता है। नमाज इंसान को बुरे कामों से रोकती है। नमाज इंसान को बुरे कामों से रोकती है। नमाज पढ़ने वाला झूठ से बचता है, वह किसी को बेवजह परेशान नहीं करता है। बेवजह वह किसी को परेशान नहीं कर सकता है। नमाज जो पढ़, पढ़ने वाले बंदे हैं। इसकी वजह यह है कि नमाजी के दिल में खुदा का खौफ होता है। जब बंदे के दिल में अल्लाह ताला का खौफ होता है तो वह बुरे कामों से दूर रहता है। जब अल्लाह ताला का डर अगर जिसके भी दिल में हो, वो बुरे काम से दूर रहता है, वह बुरा काम कभी नहीं कर सकता है। और भलाई के काम करता है और वो जितने भी नेक काम होता है, भलाई के काम होता है, वही वो करता है। बच्चों, सच्चे दिल से नमाज अदा करो और बुरे कामों से दूर रहो। झूठ बोलना, किसी को सताना, किसी की बुराई करना, चोरी करना वगैरह बुरे काम हैं। तो तो बच्चों, आप लोग इस चैप्टर को रीड करेंगे, पढ़ेंगे और हमारे बताए हुई सारी बातों पर अमल करेंगे।